दमोह में 4 साल की मासूम के साथ हुए बलात्कार के मामले में कल जिला महिला कांग्रेस कमेटी की अध्यक्ष निधि श्रीवास्तव के नेतृत्व में विशाल प्रदर्शन किया और शहर के अम्बेडकर चौराहे पर भाजपा सरकार का पुतला फूंक डाला। इस बीच पुलिस के साथ कांग्रेसियों की झड़प भी हुई। कांग्रेसियों ने पुलिस को जमकर छकाया। प्रदर्शनकारियों की मांग थी कि आरोपियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार किया जाए।
आगामी
अपहरण और बलात्कार की घटनाएं घट रही हैं और कल आप देख रहे हैं एक छोटी सी बच्ची 4 साल की जिसके साथ ये बलात्कार की घटना घटी। और सबसे दुख की बात है कि ये घटना उस वार्ड में घटी जहां के विधायक हमारे जयंत मलैया जी पिछले 35 वर्ष से हमारे दमोह में राज कर रहे हैं और उनका एक भी फर्ज, उन्हें एक भी अधिकार उनने ऐसा नहीं दिखाया कि शासन प्रशासन को कुछ तो उसके बाद उनको सूचना देते या जानकारी देते, उसकी व्यवस्था करते कि वहाँ पे ना तो कैमरे थे जहाँ ये घटना घटी, ना कोई चौकीदार था, ना कोई ऐसी व्यवस्थाएं थी। आप उस एरिया में जाके देखें जो महागंज वार्ड 4 और 5 है जहाँ जयंत मलैया जी रहते हैं, वहाँ पूरे जुआ के फड़ चलते हैं, वहाँ पे शराबखोरी होती है, रात में पूरे नशेड़ी वहाँ जाके बैठते हैं। उसके बाद भी जयंत मलैया और शासन प्रशासन आंख बंद करके बैठा है। छोटी बच्ची कल जब यहाँ पर उसको या कोई भी व्यवस्था जिला अस्पताल में नहीं मिली, आनन फानन में उसको किसी से मिलने भी नहीं दिया और केस जल्दी खत्म हो, किसी को मिलने ना मिले उससे, इसलिए उसको जबलपुर रेफर कर दिया। हम लोगों ने सूचना मांगी, शासन प्रशासन ने किसी प्रकार की सूचना ही नहीं दी। ये बहुत ही निंदनीय है। हम सब महिला कांग्रेस के पदाधिकारी इसकी घोर निंदा करते हैं। आज यूथ कांग्रेस, महिला कांग्रेस और जिला कांग्रेस के नेतृत्व में यहाँ पुतला दहन किया है।
आज इसी मुद्दे को लेकर कई सामाजिक संगठनों ने कलेक्ट्रेट व पुलिस अधीक्षक को ज्ञापन देकर आरोपियों की जल्द गिरफ्तारी की मांग की। चाइल्ड राइट्स की जिला इकाई जिला बाल विकास मंच ने दुष्कर्म की शिकार मासूम बालिका की पर्याप्त चिकित्सा, परिवार की सुरक्षा, मामले की निष्पक्ष जांच एवं अपराधी की गिरफ्तारी की मांग से संबंधित ज्ञापन सौंपा। इस घटना के विरोध में वकीलों ने भी आरोपियों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करने की मांग के साथ साथ आरोपियों का केस न लड़ने पर भी जोर दिया। शहर के पथरिया फाटक लोको क्षेत्र के एक सामुदायिक भवन के पास मिली मासूम की पहचान होने के बाद उसकी उम्र परिजनों के अनुसार 1 साल 10 माह बताई गई है। रेलवे स्टेशन पर मासूम को सोते समय उठाकर ले जाने वाले आरोपी का सीसीटीवी फुटेज जारी होने के बाद उसकी पहचान के लिए पुलिस की ओर से फुटेज जारी किया गया। आरोपी की पहचान के लिए पुलिस को जनता का काफी सहयोग मिला। आईजी सतीश चंद्र सक्सेना ने आरोपी को पकड़वाने वाले को 25,000 रुपए की घोषणा भी कर रखी है। स्थानीय समाज सेवी सतीश तिवारी ने भी 21,000 रुपए के इनाम की घोषणा कर रखी है। पुलिस अधीक्षक ने आरोपी की शिनाख्त होने का दावा करते हुए कहा कि जल्द ही उसे गिरफ्तार कर सबके सामने लाया जाएगा। ऐसा माना जा रहा है कि आज दुष्कर्म के आरोपी की गिरफ्तारी हो जाएगी।